Hello everyone, welcome to RARA. दोस्तों, आज मैं यहाँ पर एक makeup करके दिखाने वाली हूँ रोज़ाना के लिए। मैं लगा रही हूँ लिप बाम और ये न्यूली जो ब्राइड हैं वो ये makeup कर सकती हैं। सबसे पहले अपने फेस को मॉइस्चराइज करिए। लिप बाम लगाने के बाद कोई भी मॉइस्चराइज़र लगाइए जो आपकी स्किन को सूट करता हो। मैं यहाँ पर जो 82 ई मॉइस्चराइज़र है अश्वगंधा बाउंस ये ले रही हूँ और ये मॉइस्चराइज़र एंड प्राइमर दोनों का काम करता है। और फेस को धोने के बाद, फेस वॉश करने के बाद अब अच्छे से टोनर लगाने के बाद मॉइस्चराइज़र लगाइएगा। एंड जैसा कि आप देख रहे हो स्किन में अच्छे से प्रेपिंग करनी बहुत ज़रूरी है फेस एंड नेक पर। और ये जो है बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप होता है, आप सनस्क्रीन भी लगा सकते हो। एंड then मैं जो है foundation ले रही हूँ, ये हाइड्रेटिंग foundation है और ये है फ्रॉम के ब्यूटी, शेड है one zero zero P light. और ये foundation मैं ब्यूटी ब्लेंडर से ब्लेंड कर रही हूँ और ये हाइड्रेटिंग foundation है, इसलिए ये स्किन पर बहुत ड्यूई फिनिश देता है। आपका जो भी foundation हो आप उसी से makeup कर सकते हो। और आपको ये प्रोडक्ट परचेज करने हो ना तो मैं जो है टैग कर दूंगी, आपको वीडियो के साइड में दिख रहा होगा, आप परचेज कर लीजिएगा। तो देखिए इस तरीके से आप जो है अप्लाई कर सकते हैं। foundation को ब्लेंड करना बहुत ज़रूरी है। makeup का एक ही रूल है कि आप अपने फेस के makeup को अच्छे से ब्लेंड करें। फिर उसके बाद में मैं जो है लोटस की ये स्ट्रोब क्रीम लगा रही हूँ स्किन को ज़्यादा ड्यूई और हाईलाइटिंग करने के लिए। ये silk touch glow strobe cream है, naturally luminous high definition finish देती है। और क्योंकि ये ऑल स्किन टाइप है, प्रिजर्वेटिव फ्री है, तो ये बहुत अच्छा प्रोडक्ट है एंड वेगन भी है। और इसमें मैंने pink S C two shade लिया था। और अब मैं अपने eyebrows को क्लीन कर रही हूँ। आपके पास जो भी इल्यूमिनेटिंग मॉइस्चराइजर हो उससे आप ये ड्यूई फिनिश दे सकते हो। फिर कोई भी कॉम्पैक्ट लेके इसको सेट करके देखिए, अगर मैट लुक चाहिए, ड्यूई चाहिए, स्किन बहुत ड्राई है तो ऐसे ही छोड़ सकते हो, बट थोड़ा सा लूज पाउडर से सेट कर सकते हैं या कॉम्पैक्ट से। मैंने यहाँ पर मैक स्टूडियो फिक्स लिया था पाउडर foundation और उसके बाद में मैं जो है शुगर की ब्राउ पेंसिल से अपने आईब्राउ को सेट कर रही हूँ। और ये आपको बता दूं कि ज़रूरी नहीं है कि आप सारी चीज़ें बहुत एक्सपेंसिव लगाओ makeup में, आपके पास जो हो आप उससे makeup कर सकते हो। देखिए सबसे पहला रूल क्या है आई शेडो लगाने का कि थोड़ा मैट लुक दीजिए ताकि आपके आंखों के ऊपर की जो त्वचा है वो सिकुड़ी सिकुड़ी सी ना लगे। उसके लिए आप मैट पाउडर base लगाइए। जैसे मैंने यहाँ पर थोड़ा सा कोरल और ऑरेंजिश शेड अप्लाई किया है। मैंने पैलेट जो ली है वो शुगर की पैलेट ली है, आप कोई भी पैलेट यूज़ कर सकते हो, आपके पास जो भी हो। उसके पास थोड़ा सा हाईलाइटर लेकर के जो पैलेट में होता है हाईलाइटिंग eyeshadow, उससे आप ब्राउ बोन एरिया को हाईलाइट करके फिर सॉफ्ट वाला पीची स्किन टोन वाला जो शेड मैंने लिया है, इससे मैंने पूरे आईलिड को हाईलाइट कर लिया। ये पैलेट यहाँ पर आप देख रहे हो, इसका जो नाम है वो है zero four fetish blend the rule eye shadow palette है ये। थोड़ा सा मैंने तो लोअर लैश लाइन पे लगाया और नोज़ अगर मेरी तरह आपकी मोटी है तो उसको थोड़ा शार्प करने के लिए आप ये ब्रॉन्जर यूज़ कर सकते हो, थोड़ा सा चीक बोन को यहाँ पर इस तरीके से जो है अच्छे से शार्पनेस फेस में दे सकते हैं फॉर लाइक अच्छी सी कटिंग आ जाती है स्किन पे। लेकिन यहाँ आप देख रहे हैं मैं थोड़ा सा पाउडर यूज़ कर रही हूँ पफ की सहायता से। इससे जो है फिनिशिंग अच्छी आती है। अगर मान लीजिए ब्राउन्जर थोड़ा बहुत गाल पे फैल गया है तो उससे, और थोड़ा सा आपके पास जो भी अच्छा सा ब्लश हो स्किन टोन के अकॉर्डिंग, makeup के अकॉर्डिंग, थोड़ा पीची पीची ऑरेंजिश टोन में, कोरल टोन में उसको आप लगाइए अच्छे से। थोड़ा सा नाक पे लगाइए क्योंकि विंटर है तो विंटर्स में इस तरीके से थोड़ा रेडिश रेडिश अच्छा लगता है नोज़। और इस तरीके से आपको ब्लेंड करना है, बस इसका एक ही रूल है कि आप ब्लेंड बढ़िया कर लो तो makeup बहुत ही बढ़िया, लॉन्ग लास्टिंग, फ्लॉलेस एंड बिल्कुल सेकेंड स्किन लगेगा और देर तक टिकता है, केकी नहीं लगेगा। और इस तरीके से आप चाहो तो हाइलाइटर हाथ से लगा लो या फैन ब्रश हो उससे लगा लो, जैसे मर्जी हो आप हाइलाइटर ज़रूर लगाओ ताकि स्किन एकदम से ग्लोइंग एंड ल्यूमिनस दिखने लगे। और नोज़ को शार्प करते समय धीरे से आप अप्लाई करें ताकि नोज़ का शेप ना खराब हो, एकदम स्ट्रेट दिखाई दे। तो बस ये हाईलाइटिंग आ, मैंने कर ली है। और आप अगर एक बार हाथ से makeup करना सीख गए तो आपको ब्रश और ब्लेंडर की ज़रूरत कम पड़ेगी। और फिर कोई भी अच्छा सा mascara लीजिए एवरीडे वाला। मैंने यहाँ पर कलर बार का लैश ग्रोथ बूस्टर mascara लिया है, ये रोज़ाना के लिए अच्छा है, आई ग्रो ग्रो करता है ये lashes को। और उसके बाद में मैंने लगाई है यहाँ पर lipstick, this is from Colour Bar mini, और ये शेड शायद ट्रूली माइन है। आप कोई भी कोरल ऑरेंजिश मिक्स शेड लगाइए, ये विंटर में बड़े अच्छे लगते हैं किसी भी आउटफिट पे, स्किन को ब्राइट दिखाते हैं। ब्राइट मतलब चमकती है स्किन, आप देख रहे हो। और lipstick को थोड़ा सा पिंकिश टोन अगर आपको देना हो मेरी तरह, तो आप कोई भी soft oil based moisturising lipstick लगाइए जो लिप्स को सॉफ्ट रखे, देर तक long lasting coral, deep coral look they. But मैं यहाँ पर थोड़ा सा और डार्क पिंक कलर लगा रही हूँ। एंड ये शेड मैंने आ, मेरे चैनल पर बहुत बार makeup लुक में दिखाए हैं, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहा है ये डार्क पिंक कलर। तो मैं आपको बोलूँगी कि आप अगर पिंक lipstick के शौकीन हैं तो इस तरीके से lipstick को प्लम्पी बना सकते हो। थोड़ा सा फिंगर से हल्का सा जो है, अगर इसको और लॉन्ग लास्टिंग करना है तो पहले फिंगर से थोड़ा सा रिमूव करिए, उसके बाद री अप्लाई करिए और फिर अपना बिंदी लगाइए, ज्वेलरी पहनिए, आउटफिट पहनिए, सिंदूर लगाइए, वॉटेवर आपको जो भी करना है, काजल लगाना है वो लगा सकते हो, लाइनर लगाना है लगा सकते हो। डेली में वैसे नीड नहीं होती, तो ये बहुत ही अच्छा है। और lipstick का शेड बता दूं, शेरोलेट है ट्वेल्व नंबर डीप पिंक और ब्लेयर है नायका की, ये मोल्टन मैट है। उम्मीद कर रही हूँ makeup अच्छा लगा होगा।
और आपको मेरे ये छोटे छोटे टिप्स जो है वो हेल्प पहुंचा रहे होंगे। और जब आप पाँच से छः घंटे बाद रीअप्लाई करते हो लिप्स तब भी प्लम्पी और ब्यूटीफुल दिखेंगे। तो मुझे फॉलो ज़रूर करिएगा Facebook और इंस्टाग्राम पर, मैं लिंक प्रोवाइड करा दूंगी। Thank you so much. और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।